आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर the Himalayan study YouTube channel पर। और आज की डेट आपकी है 30 नवंबर 2021 और इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या UPTET और CTET परीक्षा दोनों एक दिन होंगी। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर वह सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलती रहें। और इसी चैनल के माध्यम से सरकारी नौकरियों के बारे में जानकारियाँ दी जाती हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए, महत्वपूर्ण जानकारी है आप लोगों के लिए और ये जानकारी हमें आज तक समाचार पत्र यानी कि जो कि एक चैनल है, इस चैनल के माध्यम से हमें जानकारी मिली है। और इसमें लिखा है कि UPTET 2021 CTET के साथ क्लैश हो सकती है यूपीटीईटी परीक्षा की नई डेट। और इसमें लिखा है कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET 2021 भी 16 दिसंबर से शुरू होनी है। एग्जाम 16 दिसंबर से 13 जनवरी तक जारी रहेंगे। ऐसे में UPTET 2021 की डेट CTET 2021 से क्लैश हो सकती है, यानी कि ये दोनों आपकी परीक्षा तिथि एक साथ पड़ सकती हैं, जो कि ये जानकारी हमें यानी कि न्यूज़ चैनल आज तक के माध्यम से मिली है, जो कि एक ऑथेंटिक चैनल है। तो ऐसे में अभ्यर्थियों के सामने काफ़ी समस्या आ सकती है अगर ये परीक्षाएं एक दिन पड़ जाती हैं। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए, इसमें लिखा है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 28 नवंबर को आयोजित की जानी थी, मगर परीक्षा से कुछ देर पहले ही पेपर लीक की खबर आने के बाद परीक्षा रद्द करनी पड़ी है। तेरह लाख से अधिक उम्मीदवार परीक्षा में शामिल होने जा रहे थे, जो पेपर कैंसिल के फैसले से निराश दिखे हैं। एग्जाम रद्द करने की घोषणा के साथ ही जानकारी दी गई है कि एक महीने के समय में परीक्षा दोबारा आयोजित की जाएगी। उम्मीदवारों को इसके लिए कोई फीस देनी नहीं होगी। ये भी इसमें जानकारी लिखी है कि दोबारा आपकी जो परीक्षा होगी इसके लिए कोई भी आपका शुल्क नहीं जाएगा। तो इस वीडियो को आप लोग शेयर कर दें सभी अभ्यर्थियों को, ताकि सभी को जानकारी मिल जाए कि ये परीक्षाएं आपकी जो हैं UPTET और CTET की दोनों एक दिन भी पड़ सकती हैं, जो कि आज तक यानी कि न्यूज़ चैनल के माध्यम से ये जानकारी हमें मिली है। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें। तो इसके बाद हम देखेंगे इसी संबंध में और भी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं।
तो देखिए, आपके सामने लिखा है कि अब नई एग्ज़ाम डेट की जल्द घोषणा की जाएगी और एग्ज़ाम 28 दिसंबर तक आयोजित किया जा सकता है। जैसा कि हमने आपको बताया था कि 26 दिसंबर को परीक्षा तिथि आपकी डिक्लेयर हो सकती है, जो कि समाचार पत्र और मीडिया के माध्यम से ये जानकारी हमें मिल पाई थी, लेकिन कोई भी सरकारी ऐलान अभी नहीं हुआ है। जैसी कोई डेट आएगी इसकी तो आपको इसी चैनल के माध्यम से सूचना दे देंगे हम। और इसमें लिखा है कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET 2021 भी 16 दिसंबर से शुरू होनी है। एग्ज़ाम 16 दिसंबर से 13 जनवरी तक जारी रहेंगे। ऐसे में UPTET 2021 की डेट CTET 2021 से क्लैश हो सकती है। उत्तर प्रदेश में बड़ी संख्या में उम्मीदवार दोनों परीक्षाओं के लिए तैयारी करते हैं और एग्ज़ाम देते हैं। ऐसे में कैंडिडेट के सामने किसी एक परीक्षा में शामिल होने की समस्या आ सकती है। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी है और आपकी अभी हाल फ़िलहाल में ही एक या दो दिन में हो सकता है आपकी UPTET की परीक्षा तिथि आपकी घोषित हो जाए, जो कि सरकारी तौर पे आपकी घोषित की जानी है। मीडिया के माध्यम से, समाचार पत्रों के माध्यम से, अलग-अलग माध्यम से बताया गया है कि परीक्षा आपकी 26 दिसंबर को होगी, लेकिन ये कोई अभी भी आधिकारिक ऐलान नहीं किया गया है। जैसी कोई हमें जानकारी मिल जाएगी इसी चैनल के माध्यम से हम वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे देंगे। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम इसी प्रकार की नई-नई अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। धन्यवाद।